हाँ जी बच्चा लोग, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे हैं और बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं, है ना? चलिए फिर इस पढ़ाई के सफर को हम और आसान बनाते हैं साथ में मिलके और बात करते हैं आज हम अपने नए चैप्टर की, जिसका नाम क्या है? वंशागति के आणविक आधार। ठीक है, चैप्टर थोड़ा सा टफ है, लेकिन अगर अच्छे से पढ़ोगे, दिमाग इधर उधर नहीं भटकाओगे ना, तो इसको जल्दी से समझ जाओगे। ठीक है, तो बच्चा लोग, मैं हूं विजेता, आपकी बायोलॉजी टीचर, और हम यहाँ पे इस चैप्टर को आज आसान बनाने जा रहे हैं और बहुत ही आसानी से समझेंगे। ठीक है, चलो चलते हैं आगे चैप्टर में। हम्म, क्या बात करेंगे हम सबसे पहले? सबसे पहले भैया हम क्या बात करेंगे हम्म कि वंशागति के आणविक आधार, यानी कि हम समझेंगे कि बेसिकली क्या है। तो अगर मैं कहूँ वंशागति, तो ये वंशागति किससे आगे जाती है? ये जाती है भाई डीएनए से, है ना, डीएनए से जाती है। कैसे? एक वंश से दूसरे वंश में, या फिर हम कह सकते हैं कि एक जनरेशन से, एक जनरेशन से कहाँ जा रही है ये? दूसरी में। ठीक है, एक से दूसरी में जा रहे हैं। तो यहां पर हम क्या समझेंगे कि भाई ये वंशागति के आणविक आधार क्या है, है ना? क्या समझेंगे क्या है, कैसे ट्रांसफर होते हैं, कैसे ट्रांसफर होता है, ठीक है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा एक्सेट्रा। ठीक है, तो ये सारी की सारी चीजें हम यहां पर देखेंगे। ठीक है, चलो उसके बाद हम क्या बात करेंगे कि आरएनए कैसे बनता है, है ना, कि आरएनए कैसे बनेगा, और फिर उसके बाद लक्षण क्या है, हम्म लक्षण की बात करेंगे हम, ठीक है, कि लक्षण क्या दिखाएगा, ठीक है ना, तो ये सब चीजें हम देखेंगे। ओके जी, मान लेते हैं। अब अगर हम सजीवों की बात करते हैं, है ना, किसकी बात कर रहे हैं हम? सजीवों के बारे में बात कर रहे हैं। तो सजीव कौन है भाई? जो जिंदा होते हैं। ठीक है, हम सजीवों की बात करते हैं तो सजीवों में क्या होता है? हमने कहा कुछ क्या होते हैं, प्रोकैरियोटिक होते हैं, है ना, प्रोकैरियोटिक होते हैं, और कुछ क्या होते हैं, हैं कुछ यूकैरियोटिक होते हैं। ठीक है, यूकैरियोटिक दोनों ही तरीके के होते हैं सजीव, प्रोकैरियोटिक भी होते हैं और यूकैरियोटिक भी होते हैं। ठीक है, <coughs> समझ गए हम लोग, है ना। अब क्या करना है हमें, चलो फिर समझते हैं इसको। कैसे समझे कि जब हम प्रोकैरियोटिक की बात करें तो यानी कि इसमें कौन आ रहे हैं हमारे पास? पादप आ रहे हैं, है ना, और यूकैरियोटिक में कौन आ रहे हैं? प्राणी आ रहे हैं। ठीक है, यूकैरियोटिक में क्या है? प्राणी है, और प्रोकैरियोटिक में क्या है? पादप है। दोनों चीजें आ रही हैं। चलो ये भी समझ गए। ओके, तो चलो फटाफट से एक सेल बनाते हैं और समझते हैं सेल के बारे में। तो मैंने क्या कहा कि ये एक कोशिका है। क्या है ये? एक कोशिका है। इस कोशिका के अंदर मुझे पता है कि केंद्रक होता है, ये क्या है? कोशिका के अंदर केंद्रक है। केंद्रक के अंदर हमें पता है क्या होता है? अनुवंशिक आधार, अनुवंशिक पदार्थ होता है, ठीक है। इसके अंदर ये क्या है? अनुवंशिक पदार्थ है इसके अंदर, ठीक है। अब ये जो अनुवंशिक पदार्थ हैं, हमको पता है कि किसी किसी में डीएनए होते हैं और किसी किसी में आरएनए होते हैं, है ना? ऐसा ही होता है, किसी किसी में डीएनए है और किसी में आरएनए है, दोनों ही होते हैं। मतलब अलग अलग जीवों के हिसाब से ये अनुवंशिक पदार्थ यहाँ पर पाए जाते हैं, ठीक। चलो ये भी समझ गए हम। अब अगर हम मनुष्य की बात करते हैं, है ना, अगर हम किसकी बात कर रहे हैं, मनुष्य की बात कर रहे हैं, तो मनुष्य में क्या होता है? डीएनए होता है। मैं अगर मनुष्य के लिए बोलूं तो मनुष्य में क्या पाया जाता है? डीएनए पाया जाता है, जो क्या करता है? सूचना होती है जो भी हमारे हमारे लक्षण होते हैं, ये हमारे से अगले वंश में या फिर कह सकते हैं अगली जनरेशन में पहुंचाने का काम करता है, ठीक है। ठीक है, समझ जाते हैं। फिर उसके बाद क्या बोलूं मैं कि आ, ये क्या काम करता है डीएनए? हाँ, डीएनए क्या काम कर रहा है ये बताओ, क्या काम करता है डीएनए? भाई ऑब्वियस सी बात है, क्या करता है ये? जेनेटिक मटेरियल जो होता है उसको ट्रांसफर करता है। यही तो बता रही हूँ मैं इतनी देर से आप सबको। जेनेटिक मटेरियल यानी कि जो अनुवांशिक पदार्थ होता है उसको एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में क्या करता है? पास करता है। हम्म, ठीक है ना, ओके, यहां तक सबको क्लियर हो गया है। अब चलो चैप्टर के बारे में हमने समझ लिया है कि बेसिकली हर एक चीज क्या है, डीएनए के ऊपर बेस्ड है यहाँ चैप्टर में। अब एक क्या काम करें, अब काम करते हैं एक चैप्टर का ओवरव्यू ले लेते हैं कि चैप्टर हमसे क्या कह रहा है। तो इस चैप्टर में सबसे पहले आप क्या बात करोगे, जब डीएनए से ही शुरुआत करिए तो फिर मैं कहती हूँ कि सबसे पहले हम डीएनए की संरचना के बारे में देखेंगे, है ना, डीएनए की संरचना के बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। फिर क्या बात करेंगे हम कि डीएनए की, फिर बात करेंगे हम डीएनए जो होता है, डीएनए की द्विकुंडलित कुंडलित संरचना के बारे में, ठीक है, ये बात करेंगे, है ना। उसके बाद क्या बात करेंगे हम, फिर हम क्या बात करेंगे, फिर हम देखेंगे भाई अनुवांशिक अनुवांशिक पदार्थ के लिए कई तरीके के प्रयोग, ठीक है। मतलब कि साइंटिस्ट जो थे तब, ठीक है, जो वैज्ञानिक थे वो क्या थे, थोड़े कंफ्यूज थे। वो क्या कंफ्यूज थे कि भाई अनुवांशिक पदार्थ जो है हो सकता है डीएनए हो, हो सकता है आरएनए हो, या वो सोचते थे कि हो सकता है प्रोटीन भी हो। तो वो इतने कंफ्यूज थे कि क्या करा जाए, क्या हो सकता है। तो उन्होंने सोचा कि चलो कुछ ना कुछ प्रयोग कर लेते हैं और पता लगाते हैं कि डीएनए, आरएनए या फिर प्रोटीन कौन है आनुवंशिक पदार्थ। तो यहाँ पर उनके बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। फिर हम क्या बात करेंगे, फिर हम बात करेंगे सेंट्रल डॉगमा के बारे में, ठीक है। सेंट्रल डॉगमा किसके बारे में बात करेंगे हम? सेंट्रल डॉगमा के बारे में बात करेंगे, ठीक है जी, समझ गए हम सेंट्रल डॉगमा के बारे में बात करेंगे, जहां पर हम क्या देखेंगे कि डीएनए से आरएनए बनता है। जहां क्या देखेंगे हम कि डीएनए से क्या हो रहा है, आरएनए बन रहा है, ठीक है। और फिर क्या हो रहा है, प्रोटीन का निर्माण हो रहा है, प्रोटीन निर्माण हो रहा है, ठीक है, ये बात करेंगे। इसके बाद ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, इनके बाद जो दूसरा इंपॉर्टेंट टॉपिक आएगा वो आएगा अपना आरएनए, ठीक। क्या आएगा आपका? आरएनए, कि आरएनए क्या है, ठीक है, आरएनए क्या है। इसके बाद क्या पढ़ोगे आप, आरएनए के टाइप पढ़ोगे, है ना, कि भाई टाइप्स क्या है आरएनए के, ठीक है। क्या पढ़ोगे, आरएनए के टाइप्स पढ़ोगे। चलो मान लेते हैं ये पढ़ेंगे। फिर एक और टॉपिक आता है आनुवंशिक कूट, ठीक है, आनुवंशिक कूट जो देखोगे आप, ठीक है ना, आनुवंशिक कूट आता है। आनुवंशिक कूट के बाद क्या आएगा, मानव जीनोम आएगा। क्या आ जाएगा आपके पास, मानव जीनोम, ठीक है। क्या आ गया आपके पास, मानव जीनोम आ गया है। और मानव जीनोम जो है, मानव जीनोम क्या है, परियोजना, पूरा नाम है इसका मानव जीनोम परियोजना। और लास्ट में बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है, ठीक है, लास्ट में बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है डीएनए फिंगर प्रिंटिंग, ठीक है। तो ये क्या है, बेसिकली हमारा चैप्टर का ओवरव्यू है। हमें ये सारी चीजें एक एक करके पढ़नी है, बहुत इंपॉर्टेंट है और भाई सच में पढ़नी है, है ना। चलो फिर क्या करना है, फटाफट से चैप्टर को शुरू कर देते हैं भाई। ओके चलो भाई, सबसे पहले हमारे पास क्या आता है, डीएनए आता है सबसे पहले, है ना। तो भाई पहले डीएनए को क्या बोला जाता था, पहले डीएनए को न्यूक्लिन बोला जाता था। हम डीएनए की बात करते हैं तो सबसे पहले डीएनए को क्या बोला जाता था, न्यूक्लिन कहते थे, ठीक है, डीएनए में, ठीक है। बाद में इसका नाम क्या पड़ा, बाद में इसका नाम क्या पड़ा, इसका नाम डीएनए पड़ा, ठीक है, जिसके बारे में हम आगे चल के डिटेल में बात करेंगे कि इसका नाम बाद में डीएनए कैसे पड़ा, ठीक है। चलो ठीक है, मान लेते हैं। अब क्या बात है कि भाई हमको मालूम है कि डीएनए क्या है, एक पॉलीमर है। हम कहते हैं ये क्या है, पॉलीमर, ठीक है। इसके साथ साथ हमें ये पता है कि ये क्या है, बहुलक है, है ना, बहुलक भी है। तो अगर मैं पॉलीमर की बात करती हूँ तो मुझे पता है कि यहाँ पे संरचना कैसी बनती है, इस तरीके से बनती है। ये क्या है, पॉलीमर की संरचना है, ठीक है। अब ये क्या है, ये पूरी की पूरी क्या है, एक श्रृंखला है। ये पूरी की पूरी क्या है, एक श्रृंखला है। यहाँ क्या है, मोनोमर इकाई होती है। यहाँ पर क्या है, मोनोमर इकाई होती है, ठीक है। और ये जो मोनोमर इकाई है, ये जो मोनोमर्स हैं, मोनोमर्स मिलके क्या बना रहे हैं, ये पॉलीन्यूक्लियोटाइड। क्या बनाया है इन्होंने, पॉलीन्यूक्लियोटाइड, ठीक है। इतनी बात सब बच्चों को क्लियर है ना, सबको क्लियर हो गई है इतनी चीज, है ना? बताइए जल्दी थम्स अप करके दिखाइए, सबको क्लियर हो गई है ना? तो हम आगे बढ़ जाते हैं। चलिए बहुत ही बढ़िया, सबको क्लियर है तो ओके। तो हमने क्या बोला कि भाई डीएनए क्या है, इकाई है न्यूक्लियोटाइड्स की। यहाँ पर क्या करते हैं, चलो हम एक पेज जोड़ लेते हैं, है ना। यहाँ पर हमने एक पेज जोड़ लिया है और हम कहते हैं डीएनए की इकाई क्या है, न्यूक्लियोटाइड। डीएनए की इकाई की अगर बात करते हैं, इकाई क्या है इसकी, न्यूक्लियोटाइड है। अब ये जो न्यूक्लियोटाइड है कैसे मौजूद होते हैं, कुछ इस तरीके से मौजूद होते हैं एक दूसरे से जुड़े हुए, ठीक है। और so on so on so on so on so on, मतलब कि बहुत सारे। और जब ये न्यूक्लियोटाइड एक साथ जुड़ते हैं तो किसका निर्माण करते हैं, ये किसका निर्माण करेंगे, पॉली न्यूक्लियोटाइड का। किसका निर्माण करेंगे, पॉलीन्यूक्लियोटाइड का निर्माण करेंगे। हम्म? और ये पॉलीन्यूक्लियोटाइड क्या है, ये पॉलीन्यूक्लियोटाइड क्या है, यही पॉलीन्यूक्लियोटाइड क्या कहलाता है, डीएनए। <coughs> क्या कहलाया ये, डीएनए कहलाया, ठीक है। इतनी बात सबको क्लियर हो गई है, है ना, कोई कंफ्यूजन नहीं है यहाँ तक, करेक्ट बिल्कुल। चलो भाई आगे बढ़ जाते हैं, हम्म, थोड़ा देख लेते हैं। अब जो पादप विषाणुओं के अतिरिक्त सभी सजीवों में डीएनए महत्वपूर्ण जैव रासायनिक यौगिक है, ठीक। डीएनए की खोज सर्वप्रथम वैज्ञानिक फ्रेडरिक मिशर ने करी थी। कब करी थी, 1869 में करी थी। हम्म, रासायनिक दृष्टि से डीएनए तीन घटकों से मिलकर बना हुआ होता है। ठीक है, चलो तीन घटक देख लेते हैं कौन से होते हैं। तो यहाँ पर हम क्या बात कर रहे हैं, न्यूक्लियोटाइड की बात कर रहे हैं। ठीक है, तीन घटकों के बारे में बात करते हैं। ठीक है, कौन कौन से हैं तीन घटक, बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले हमारे पास क्या आती है, शर्करा। शर्करा जिसको आप क्या बोलते हो, शुगर बोलोगे, अभी बताते हैं। दूसरा क्या है, नाइट्रोजन क्षार। दूसरा क्या है, नाइट्रोजन क्षार। और तीसरा क्या है आपका, फॉस्फेट ग्रुप। ठीक है, फॉस्फेट ग्रुप। अब मैं कहूं कि भाई शर्करा क्या है आपकी, शुगर है। शर्करा क्या है आपकी, शुगर है। नाइट्रोजन क्षार को क्या बोलते हो आप, नाइट्रोजन बेस बोलते हो, है ना। और जो फॉस्फेट ग्रुप है वो तो क्या है, ऑलरेडी फॉस्फेट ग्रुप है। तो ये तीनों चीजों से मिलकर क्या है, डीएनए। ये तीन घटकों से मिलकर क्या बना होता है, डीएनए बना हुआ होता है। शर्करा यानी कि शुगर, नाइट्रोजन क्षार यानी कि नाइट्रोजन बेस, और तीसरा क्या है, फॉस्फेट ग्रुप। इतनी बात क्लियर? चलो वेरी गुड। अरे न्यूक्लियोटाइड तो यहां था यार, मैंने यहां लिख दिया, चलो कोई बात नहीं। हम्म, बात करते हैं शर्करा की। सबसे पहले शर्करा क्या है हमारी, यानी कि शुगर है, है ना। अब यहां पर हम किस शुगर की बात कर रहे हैं, यहां पर आप किसकी बात करोगे, यहां पर भैया हम बात कर रहे हैं फाइव कार्बन शुगर की, जिसमें क्या होते हैं, फाइव कार्बन्स मौजूद होते हैं। ठीक है, जिस शुगर में क्या है, फाइव कार्बन्स मौजूद है। चलो फटाफट से इसका स्ट्रक्चर बना के देखते हैं। हम्म, पहला स्ट्रक्चर बनाते देखो, हम फाइव कार्बन्स की बात कर रहे हैं। ठीक है, फाइव कार्बन्स यानी कि ये क्या है यहाँ पर, ये है पेंटोज शुगर, यानी कि ये क्या है, पेंटोज शुगर। ठीक है, क्या है ये, पेंटोज शुगर है ये। क्लियर बिल्कुल, है ना। चलो ठीक है, मान लेते हैं पेंटोज शुगर है यहाँ पे। <coughs> अब ये क्या है, ये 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 पांच कार्बन की मैंने क्या बोली, ये श्रृंखला है, है ना। क्या है ये, पांच कार्बन की श्रृंखला है ये। ठीक है, तो हमने क्या बोला कि भाई यहाँ पर ये पांच कार्बन की क्या है, श्रृंखला है। चलो अब फटाफट से क्या करते हैं, हम डायग्राम बनाते हैं, है ना। लो इस तरीके से हमने क्या बनाया, ये आपकी पेंटोज शुगर है। ठीक है, कितने हैं यहाँ पर, ये देखो वन टू थ्री फोर और यहाँ पर क्या है फाइव। हम्म, इस तरीके से ऐसे। चलो इनको नाम देते हैं, क्या नाम दोगे आप इसको? हाँ, यहाँ ओ है, यहाँ ओ एच है, यहाँ पर एच है, यहाँ पर ओ एच है, यहाँ क्या है आपका एच है, यहाँ क्या है C H two O H और यहाँ एच हो गया है। हम्म, ये ऐसे ही तो बनेगा ना, है ना? हाँ ऐसे ही बनेगा। अब क्या होता है भाई, एक और बनाएंगे हम इसी तरीके से पेंटोज शुगर, छोटा बन गया यार। हम्म, ऐसे करके थोड़ा सा बड़ा, यहाँ भी वही है सेम है ना, सेम है यहाँ पे भी। यहाँ पे भी नाम लिखेंगे हम, कैसे नाम लिखेंगे कि हमने कहा यहाँ H है, यहाँ OH है, यहाँ H है, यहाँ OH है, H है, OH है, और यहाँ क्या है CH2OH है, और यहाँ पर क्या है H है। इस तरीके से देखो ये है तो दोनों सेम स्ट्रक्चर, दिख रहे हैं आपको सेम स्ट्रक्चर यहाँ पर है ना, सेम स्ट्रक्चर है, लेकिन भाई कुछ ना कुछ डिफरेंस तो यहाँ पर है। वो बचपन में गेम खेलते थे ना, अंतर ढूंढिए, कोई पांच अंतर ढूंढिए, तो यहाँ पर सिर्फ आप एक ही अंतर ढूंढ के दिखाओ मुझे कि कौन सा अंतर है, फटाफट से जल्दी, क्या है अंतर? हाँ बताओ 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 भाई क्या है अंतर? तो अंतर यहाँ पर है, कहाँ है आपका? चलो हम बता देते हैं। अंतर है आपका किसमें? इसमें और इसमें। यहाँ क्या है? सिर्फ H है, और यहाँ क्या है? OH है। ठीक है, तो भाई यहाँ पर हमने क्या बोला कि जहां पर आपका क्या है, हम्म, जहां पर आपका सिर्फ H है, तो ये वाली संरचना किसकी है? डीएनए की है। ठीक है, और यहां पर किसकी है? आरएनए की। क्यों बताओ जल्दी। अच्छा, हम डीएनए में क्या बोलते हैं कि डीएनए में क्या है? डीऑक्सी, डीऑक्सी की बात करते हैं हम, कि अगर हम बोले डीऑक्सी राइबोस न्यूक्लिक एसिड बोलते हैं हम डीएनए को, तो यहाँ हम डीऑक्सी की बात कर रहे हैं। ठीक है, डीऑक्सी राइबोस शुगर की बात कर रहे हैं, है ना। तो यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ पर एक ऑक्सीजन की कमी हो रही है। यहाँ क्या हो रही है? एक ऑक्सीजन की कमी। ठीक है, यहाँ पर एक ऑक्सीजन की कमी हो रही है। कहां पे हो रही है भाई? ये हो रही है आपकी सेकंड प्लेस पर, P L A C E place, second place पर हो रही है ऑक्सीजन की कमी। तो इसलिए क्या है यहाँ पर डीऑक्सीराइबोज शुगर है यहाँ पे, कि यहाँ पर सेकंड प्लेस पे एक ऑक्सीजन की कमी हो रही है। और यहाँ क्या है आपकी, यहाँ है आपकी राइबोज पेंटोज शुगर। यहाँ पे कोई कमी नहीं है, ठीक है, यहाँ पर कोई कमी नहीं है। क्लियर? ये है आपका डीएनए और ये है आपका आरएनए। इतनी बात कितने बच्चों को क्लियर हो गई है? बिल्कुल ये बताओ कितनी, कितने बच्चों को? हाँ हो गई है क्लियर? चलो वेल एंड गुड, आगे बढ़ जाएं फिर। हम्म, अब बात करते हैं हम नाइट्रोजन क्षार के बारे में, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, नाइट्रोजन बेस बोलते हैं। तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो ये दो प्रकार के होते हैं। कैसे हैं ये? दो प्रकार के हैं, ठीक है। दो प्रकार के कैसे? एक आपका क्या है, प्यूरीन है, ठीक है, एक क्या है, प्यूरीन है, और दूसरा क्या है आपका, हाँ, पायरिमिडीन। दूसरा क्या है, पायरिमिडीन। कैसे? चलो स्ट्रक्चर थोड़ा सा ओपन करके देखते हैं, ठीक। जब हम बात किसकी करते हैं, आपकी प्यूरीन की करते हैं, है ना, तो यहाँ क्या है, हेक्सा रिंग होती है। यहाँ क्या पाई जाती है, हेक्सा रिंग पाई जाती है। और हेक्सा रिंग के साथ साथ यहाँ क्या है, पेंटा रिंग भी है स्ट्रक्चर में, ठीक है, इसके स्ट्रक्चर में, स्ट्रक्चर की बात कर रहे हैं हम। लेकिन जब हम पायरिमिडीन की बात करते हैं तो यहाँ पर क्या है, आपकी हेक्सा रिंग होती है। क्या है यहाँ पर, हेक्सा रिंग, ठीक। चलो इनका डायग्राम देखते हैं। हम्म, डायग्राम कैसा होगा। हमने बोला हेक्सा रिंग और पेंटा रिंग यहाँ पर कैसे, हेक्सा मतलब छह और पेंटा मतलब कैसा पेंटा, ऐसे, ये हो गया आपका पेंटा, ठीक। फिर अगर हम यहाँ पे हेक्सा रिंग की बात कर रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ एक ये वाला स्ट्रक्चर यहाँ पर पाया जाता है, छह हेक्सा रिंग, और ये क्या आपकी हेक्सा रिंग और पेंटा रिंग दोनों है यहाँ पर, ठीक है ना। हम्म, अब अगर मैं इसके एग्जाम्पल्स की बात करती हूँ, अगर मैं इसके एग्जाम्पल की बात करती हूँ, अब यहाँ पर, अम, यहाँ लिख लेते हैं, चलो एग्जाम्पल की जब मैं बात कर रही हूँ तो एग्जाम्पल क्या आएगा आपका यहाँ पर। पहला एग्जाम्पल आप किसका ले सकते हो, एडेनिन, है ना, एडेनिन जिसको हम ए से लिखते हैं, और दूसरा क्या है आपका एडेनिन के बाद गुआनिन। गुआनिन को कैसे लिखते हैं आप, जी से लिखते हैं। वहीं अगर मैं पायरिमिडिन की बात करती हूँ तो यहाँ पर जब आप एग्जाम्पल डालेंगे तो किसका डालेंगे, यहाँ पर आप साइटोसिन का डालेंगे, जिसको आप किससे लिखते हो, सी से लिखते हो। दूसरा क्या है, थाइमिन, जिसको आप किससे लिखते हो? टी से लिखते हो। ठीक है, दो चीजें हो गई, साइटोसिन, साइटोसिन और थायमिन इधर हो गया, एडेनिन और ग्वानिन इधर हो गया। हुँ? लेकिन जब बात हम आरएनए की करते हैं ना, जब हम आरएनए के बारे में बात कर रहे हैं, ये लो, जब हम बात आरएनए के बारे में कर रहे हैं तो आरएनए में क्या होता है, हाँ, कि ये जो थायमिन है, ये जो थायमिन है, इस थायमिन की जगह कौन ले लेता है? यूरेसिल। ठीक है, इस थायमिन की जगह किसने ले ली? यूरेसिल ने ले ली, है ना। इतनी बात सबको क्लियर है ना? नाइट्रोजन बेस के बारे में सबको क्लियर हो गई है ना? चलो बहुत ही बढ़िया काम, क्लियर हो गई है। तो अब आता है हमारे पास फॉस्फेट ग्रुप। ठीक है, फॉस्फेट ग्रुप आता है। तो फॉस्फेट ग्रुप यहाँ पे हमने क्या बोला, फॉस्फेट ग्रुप में यहाँ क्या होता है आपका? फॉस्फोरिक एसिड होता है। यहाँ क्या होता है? फॉस्फोरिक एसिड होता है यहाँ पे, है ना। अब ये जो फॉस्फोरिक एसिड है इसको हम कैसे लिखते हैं? H three P O four. कैसे लिखा आपने? H three P O four लिखा। अगर मैं कहूँ इसकी संरचना बनाने को तो आप कैसे बनाओगे? हाँ, आप कैसे बनाओगे? P तो ऐसे आ गया है, O ऐसे आ गया है, है ना, OH ऐसे आ गया है, OH ऐसे आ गया है और OH ऐसे आ गया है। तो ये क्या है आपकी फॉस्फेट ग्रुप की संरचना, यानी कि अगर हम इसके स्ट्रक्चर की बात करते हैं, संरचना की बात करते हैं, तो संरचना ऐसी कैसी है? कुछ इस तरीके से है, है ना। क्लियर इतना सबको? हम्म, चलो बहुत ही बढ़िया, अगर समझ में आया है तो ओके। अब किसकी बात करेंगे हम? हम्म, अब बात करेंगे भाई न्यूक्लियोटाइड की। किसकी बात करोगे अब आप? न्यूक्लियोटाइड के बारे में बात करेंगे हम। न्यूक्लियोटाइड के बारे में क्या बात करोगे आप कि भाई न्यूक्लियोटाइड के बारे में क्या बात करोगे कि ये क्या होता है? ये आपका क्या होता है? शुगर है ना, कौन सी शुगर, वो भी पेंटोज। ठीक है, कौन सी शुगर है? पेंटोज शुगर है। ठीक है, प्लस यहाँ क्या है? नाइट्रोजन बेस है, नाइट्रोजन बेस प्लस यहाँ पे क्या है? फॉस्फोरिक एसिड है। ठीक है, ये सारी चीजें इसमें आ जाती है, किसमें भाई? न्यूक्लियोटाइड में आ जाती है। हम्म, चलो मान लेते हैं। अब यहाँ चलो स्ट्रक्चर बनाते हैं कि ये जो है कैसे जुड़ा हुआ होता है पेंटोज शुगर के साथ, ये देखते हैं। हम्म, कैसे जुड़ा हुआ होता है। तो हमने क्या बोला, ये क्या है आपकी पेंटोज शुगर है, इस तरीके से। हम्म, ये क्या है आपकी पेंटोज शुगर। अब यहाँ पर क्या मौजूद होते हैं हमको मालूम है, वन टू थ्री फोर और यहाँ पर क्या है फाइव, ऐसे है ना, ऐसे जुड़े हुए होते हैं, ठीक, कुछ इस तरीके से। ऐसे ही होती है इसकी संरचना, है ना, ऐसे ही होती है। चलो ऐसे ही होती है। <coughs> अब यहाँ पर क्या होता है, जानने वाली बात यह है कि ये क्या है आपका यहाँ पर पेंटोज शुगर, शुगर, ठीक है, जो कैसी है, डी ऑक्सी, है ना, कैसी है ये, डी ऑक्सी है। फिर अगर मैं कहूँ नाइट्रोजन बेस की बात करती हूँ, यहाँ पर नाइट्रोजन बेस की बात करती हूँ तो यहाँ पर क्या है आपका नाइट्रोजन बेस है यहाँ पर, ठीक है। और नाइट्रोजन बेस कौन कौन से हैं, हम्म, तो नाइट्रोजन बेस आपके कौन कौन से आ गए यहाँ पर, एडेनिन, गुआनिन, साइटोसिन और थाइमिन, चारों के चारों आ गए, ठीक। एडेनिन, गुआनिन, साइटोसिन और थाइमिन, चारों के चारों नाइट्रोजन बेस आ गए। अब मैं यहाँ बॉन्ड की बात करती हूँ, अगर यहाँ पर मैं अगर बॉन्ड की बात करती हूँ तो ये क्या है, एन ग्लाइकोसिडिक बंध। क्या है यहाँ पर, एन ग्लाइकोसिडिक बंध के बारे में हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, हम्म, ठीक है। अब ये जो पेंटोज शुगर है इसके साथ ये जो फॉस्फेट ग्रुप है कैसा जुड़ा होगा, यहाँ पे देखो कैसे जुड़ा हुआ होगा, ये देखो कैसे होगा कि भाई हमने क्या बोला, हाँ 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 हाँ, ओ एच इधर जुड़ा है ताकि इधर से इधर बना दे, है ना। ये आपका क्या आ गया, पी आ गया है, ये डबल बॉन्ड के साथ ओ आ गया है, यहाँ ओ एच आ गया है और यहाँ भी क्या है, ओ एच आ गया है। इस तरीके से बॉन्ड यहाँ पर जुड़ा हुआ होता है, ठीक। अब यहाँ पर क्या हुआ, मैं अगर कहती हूँ कौन सा कलर उठाएं, चलो ये उठाते हैं कि ये वाला जो क्या है आपका, ये वाला जो एच है ये इस ओ एच के साथ अगर मैं कहूँ बाहर निकल जाता है तो क्या रिलीज कर रहा है यहाँ पर, क्या रिलीज कर रहा है ये, ये रिलीज कर रहा है भाई एच टू ओ अणु। क्या रिलीज कर रहा है ये, एच टू ओ अणु को रिलीज कर रहा है यहाँ पर, इसके साथ जब ये बाहर निकल रहा है। और यहाँ पर जब ये बाहर निकल रहा है तो ये क्या कर रहा है, एक बॉन्ड बना रहा है, ठीक है। देखो नेक्स्ट पेज पे आ जाते हैं, वहां समझाती हूँ।
कैसा बॉन्ड बना रहा है अब देखो, येलो कलर था यहाँ पे, है ना, ये वाला। तो मैंने क्या बोला कि यहाँ क्या है आपका, इस तरीके से क्या है, यहाँ क्या बच गया OH, और यहाँ जो बॉन्ड था वो खत्म हो गया है, है ना, क्योंकि हमने क्या बोला कि वो क्या हो गया है, इसके साथ निकल गया है, तो यहाँ आपका सिर्फ O बचा। आ, कौन सा था, ये वाला। यहाँ क्या बचा आपका, O बच गया सिर्फ यहाँ पर, है ना। बाकी ये कैसा है, व्हाइट कलर से है। हम्म, तो यहाँ आपका क्या था, मैं कहूँ यहाँ पे आपका पेंटोज शुगर था इस तरीके से, है ना, ऐसे ब्लू कलर था यहाँ पे आपका, यहाँ H O H H O H H O H, सिर्फ H है यहाँ पर, है ना। और यहाँ क्या है आपका, हाँ यहाँ आपका सी एच टू, ठीक है, और सी एच टू के साथ हमारे पास यहाँ क्या था, ओ एच, और ओ एच यहाँ से हट गया है, ठीक। और यहाँ क्या मैंने बोल दिया आपका क्या है, H, ये रहा आपका H, और यहाँ क्या बच गया आपका सी एच टू, क्योंकि यहाँ से ओ एच तो निकल गया है। तो यहाँ पर मैं कहूँ कि जब बंध बनेगा, ठीक है, यहाँ से ये H और ओ एच निकल गया, रिलीज हो गया एच टू ओ अणु, तो यहाँ पर क्या बना, यहाँ पर इनके बीच में क्या बन गया, एक बॉन्ड बन गया है। और जो ये बॉन्ड बना है, ये बॉन्ड क्या है, फॉस्फो ईस्टर बॉन्ड, ठीक है। कौन सा बॉन्ड बन गया, ये फॉस्फो ईस्टर बॉन्ड बन गया है, ठीक है, ओके ना, जो पांचवी प्लेस पे जुड़ेगा। ये कहाँ जुड़ रहा है, इस ओ से, ये पांचवी प्लेस थी हमारी, है ना, चौथी प्लेस तो यहाँ थी, ये कहाँ पे जुड़ेगा, ये फिफ्थ प्लेस पे जुड़ जाएगा पेंटोज शुगर की। किसकी, पेंटोज शुगर की, ठीक है। कहाँ जुड़ रहा है ये, पेंटोज शुगर की पांचवी प्लेस पे जुड़ रहा है। इतनी बात सब बच्चों को क्लियर हो गई है, है ना। अब यहाँ पर एक चीज और जानने वाली है, हम एक पेज और जोड़ लेते हैं। हम्म, एक चीज और जानो, पहले बताओ। देखो यहाँ से हमने क्या बोला कि भाई एक पेंटोज शुगर है, यहाँ पे नाइट्रोजन बेस आ जाता है, कोई सा भी ए जी सी टी आ जाएगा, कोई सा भी। ये जो बॉन्ड बना हुआ है ये क्या है, एन ग्लाइकोसिडिक बंध है, है ना। अब हमने क्या बोला कि यहाँ पर पांचवें स्थान पे क्या है, सी एच टू और ओ एच के साथ है, और इस पेंटोज शुगर के साथ क्या जुड़ा हुआ है भाई, ये आपका फॉस्फेट ग्रुप जुड़ा हुआ है, है ना। ये क्या है, फॉस्फेट ग्रुप। अब क्या होगा, ये वाला जो H है ये इस OH के साथ क्या करेगा, मिल जाएगा, और मिलके क्या रिलीज कर रहा है, एच टू अणु कर रहा है, ठीक है। तो इस वाले स्ट्रक्चर से ये दोनों चीजें हट जाएंगी, यहाँ से OH हटेगा, यहाँ से H हटेगा, है ना। क्लियर इतनी बात। तो यहाँ जब हट गया तो इनके बीच में एक बॉन्ड बन जाता है। जब यहाँ से ये दोनों हट गए तो यहाँ क्या बचा आपका, है सी एच के साथ यहाँ एक बॉन्ड था, यहाँ ओ एच बचा, अब इन दोनों के बीच में कोई बॉन्ड बन जाएगा। तो कौन सा बॉन्ड बन गया यहाँ, फॉस्फो, फॉस्फो एस्टर बॉन्ड बन गया है, जो क्या है पांचवें प्लेस पे जुड़ जाएगा किसके, पेंटोज शुगर के, ठीक है। तो अगर मैं बोलूं न्यूक्लियोटाइड, न्यूक्लियोटाइड की बात करती हूं तो न्यूक्लियोटाइड में क्या है हमारे पास, पेंटोज शुगर, इसके साथ क्या है, नाइट्रोजन बेस, है ना, या फिर जिसको हमने क्या बोला, नाइट्रोजन क्षार बोला, ठीक है, नाइट्रोजन क्षार बोला। फिर अगर मैं किसकी बात करती हूँ यहाँ पर, न्यूक्लियो, किसकी बात कर रही हूँ, न्यूक्लियोटाइड। अच्छा, तो पूरा चेंज करने से अच्छा है मैं यहीं पे चेंज कर देती हूँ ना, न्यूक्लियोसाइड, है ना, न्यूक्लियोसाइड, है ना। यहाँ पे क्या जाएगा आपके पास न्यूक्लियोटाइड में, यहाँ पर आपके पास क्या आएगा, pentose sugar plus nitrogen base या फिर नाइट्रोजन क्षार, और इसके साथ क्या जाएगा आपका, फॉस्फेट एसिड, ठीक है। क्या आ रहा है इसके साथ आपका यहाँ पर, फॉस्फेट एसिड, है ना, ठीक है, या फॉस्फेट ग्रुप बोल दो, फॉस्फेट ग्रुप लिखते हैं, हम्म, फॉस्फेट ग्रुप।
ठीक है, तीन चीजें यहाँ जुड़ जाती हैं और भाई ये दो चीजें यहाँ पे जुड़ जाती हैं। ठीक है, इतनी बात सब बच्चों को क्लियर। सबसे पहले हम किसकी बात करेंगे भाई? रासायनिक संरचना के बारे में बात करेंगे। तो अगर हम रासायनिक संरचना के बारे में बात करते हैं तो हमको मालूम है, क्या मालूम है हमको रासायनिक संरचना के बारे में कि भाई क्या, कि ये क्या होता है। हम्म, रासायनिक संरचना किसकी? डीएनए की। ठीक है, डीएनए की बात कर रहे हैं हम यहाँ पर। जब हम डीएनए की बात कर रहे हैं तो ये क्या है, हमको मालूम है क्या है, पॉली न्यूक्लियोटाइड। ठीक है, क्या है ये? पॉलीन्यूक्लियोटाइड है। अब भाई यहाँ पर क्या है, इसका जो मोनोमर है, इसका जो मोनोमर है वो क्या है, न्यूक्लियोटाइड होता है। ठीक है, और ये बना हुआ होता है, और ये बना हुआ होता है, किससे बना हुआ होता है ये? हम्म, चलो एक छोटा सा डायग्राम बनाते हैं और सीखते हैं किससे बना हुआ होता है। आ जाओ, ये क्या है हमारा? पेंटोज शुगर है हमारा। ठीक है, पेंटोज शुगर है ये हमारा। ठीक है, इस पेंटोज शुगर में क्या होता है, क्या होता है बताओ, क्या होता है इस पेंटोज शुगर में? कौन बताएगा, जल्दी बताओ। हम्म, क्या होता है भाई? यहां पर क्या होता है आपका नाइट्रोजन क्षार होता है। ठीक है, या फिर नाइट्रोजन बेस कहते हैं इसको। ठीक है, उसके बाद यहां पर क्या जुड़ा हुआ होता है, यहां पर हमारे पास क्या जुड़ा हुआ होता है भाई, फॉस्फेट ग्रुप। ठीक है, यहां पर क्या जुड़ा है, फॉस्फेट ग्रुप। कब? जब हम न्यूक्लियोटाइड की संरचना को देखते हैं। कब? जब हम किसकी, न्यूक्लियोटाइड की संरचना के बारे में बात करते हैं, तब हमको यहाँ पर ये दिखता है। ठीक है, है ना? तो ये क्या है, डीएनए की रासायनिक संरचना है। ठीक, क्लियर? <coughs> चलो बढ़िया बात है, यहां तक क्लियर है तो हम्म इसको आगे बढ़ाते हैं। हम्म चलो बात करते हैं न्यूक्लियोटाइड और न्यूक्लियोसाइड की। हमने यहाँ क्या बात करी कि भाई न्यूक्लियोटाइड है ना, इसके साथ एक और शब्द जुड़ा हुआ होता है जिसको क्या बोलते हैं हम, क्या बोलते हैं जिसको, न्यूक्लियोसाइड बोलते हैं। दो शब्द होते हैं, न्यूक्लियोटाइड और न्यूक्लियोसाइड, दोनों ही क्या है, दोनों ही बहुत ही कंफ्यूजिंग है। बच्चों को अक्सर क्या होता है, न्यूक्लियोसाइड और न्यूक्लियोटाइड में बहुत ज्यादा कंफ्यूजन हो जाता है। और सच बताऊं ना तो ये इंपॉर्टेंट टॉपिक भी है। जब हम डिफरेंस बिटवीन की बात करते हैं तो ये नंबर, ये जो क्वेश्चन है कि अंतर बताइए न्यूक्लियोटाइड और न्यूक्लियोसाइड में, अक्सर ये पांच नंबर में आके फंस जाता है, ठीक है। <coughs> तो यहाँ पर ये समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। चलो समझते हैं इसके डिफरेंस को, आ जाओ। तो यहां पर क्या है हमारे पास, न्यूक्लियोटाइड, ठीक है, और यहां क्या है, न्यूक्लियोसाइड। हमने कहा दो चीजें हैं हमारे पास, ठीक है। चलो जब मैं न्यूक्लियोटाइड की बात करती हूँ, है ना, तो यहां पर हमारे पास क्या मौजूद है, यहां पर हमारे पास मौजूद है भाई शर्करा, जिसको हम क्या बोलते हैं, शुगर कहा हमने, ठीक है। फिर क्या है हमारे पास, नाइट्रोजन क्षार, हम्म क्या है, नाइट्रोजन क्षार, जिसको हम क्या बोलते हैं, नाइट्रोजन बेस बोलते हैं, ठीक है। फिर क्या है हमारे पास, फॉस्फेट ग्रुप। फिर क्या है हमारे पास, फॉस्फेट ग्रुप है, ठीक है। फिर जब हम न्यूक्लियोसाइड की बात करते हैं तो यहां पर हमारे पास क्या आती है, शर्करा, जिसको हम क्या कहते हैं, शुगर। फिर क्या आती है हमारे पास, नाइट्रोजन क्षार, ठीक है, जिसको हमने क्या कहा, नाइट्रोजन बेस बोला, ठीक है। तो ये दो चीजें यहां पर होती हैं। यहां पर फॉस्फेट ग्रुप नहीं होता है, लेकिन यहां पर फॉस्फेट ग्रुप होता है। अब जब इसकी प्रकृति की हम बात करते हैं, है ना, नेचर की बात करते हैं, तो इसकी प्रकृति क्या है, है ना। तो भाई प्रकृति के लिए अगर मैं आपको बोलूं कि यहां पर क्या है, यहां पर ये जो फॉस्फेट ग्रुप है ये क्या है, अधिक मात्रा में होता है। क्या है ये, अधिक मात्रा में होता है यहां पर। तो ये अधिक मात्रा में होता है, इसीलिए इसकी प्रकृति कैसी होती है, अम्लीय प्रकृति।
ठीक है, कैसी है? अम्लीय प्रकृति है। वही अगर मैं किसकी बात करती हूँ, वही अगर मैं किसकी बात करूं, कौन सा कलर उठाएं, बड़ा कंफ्यूजिंग है, ये उठा लेते हैं। किसकी बात करते हैं? न्यूक्लियोसाइड की बात करते हैं। तो यहाँ पर क्या होता है, शर्करा और नाइट्रोजन जो है, यहाँ पर क्या है भाई, ये अणु में संरचना, यहाँ पर इन दोनों के जो अणु है उसमें संरचना क्या है, हम्म इसकी संरचना क्या है भाई, कि इसके पास पेंटोज शुगर मौजूद है प्लस नाइट्रोजन बेस मौजूद है। ठीक है, ये दोनों की ची, दोनों चीजें यहाँ पर इसके पास मौजूद हैं। ठीक है, चलो फिर क्या बोला हमने, हाँ, कि दोनों की दोनों चीजें यहाँ पर मौजूद हैं। तो यहाँ पर इस वजह से इसकी जो प्रकृति है, जहाँ पे बेस मौजूद है, देखो तो बेस यानी कि क्षार, तो इस वजह से इसकी प्रकृति क्या है, इसकी प्रकृति क्षारीय है, क्षारीय प्रकृति है इसकी। ठीक है, क्या है? क्षारीय प्रकृति है। समझ में आ गई इतनी बात, है ना? चलो आगे बढ़ते हैं और इसका एक और अंतर देखते हैं। कैसे, जब हम इसका डायग्राम बनाते हैं तो हमने कहा कि यहाँ पर ये रहा आपका पेंटोज शुगर, ठीक है, ये रहा आपका पेंटोज शुगर। इस पेंटोज शुगर पर यहाँ पर आपका नाइट्रोजन बेस मौजूद है, नाइट्रोजन बेस मौजूद है यहाँ पर, ठीक है, और यहाँ क्या है आपका फॉस्फोरिक एसिड मौजूद है, ठीक है, फॉस्फोरिक एसिड मौजूद है। फिर अगर मैं बोलूं कि यहाँ बॉन्ड कौन से होते हैं, तो यहाँ पर कौन से बॉन्ड होते हैं आपका, एक एन ग्लाइकोसिडिक बंध होता है, है ना, और दूसरा क्या है, दूसरा यहाँ मौजूद है आपके पास फॉस्फो एस्टर बंध मौजूद है, ठीक है, दो यहाँ पर मौजूद है। फिर अगर मैं वही बात करती हूँ भाई न्यूक्लियोसाइड की, तो यहाँ पर इस तरीके से डायग्राम आ जाता है, है ना। यहाँ क्या मौजूद है आपके पास, हम्म यहाँ पर आपके पास क्या मौजूद है भाई, नाइट्रोजन बेस, क्या मौजूद है, नाइट्रोजन बेस मौजूद है, है ना। और इसके साथ साथ यहाँ पर क्या है, यहाँ फॉस्फेट या फॉस्फोरिक एसिड मौजूद है यहाँ पर, है ना। और हमको पता है कि ये क्या है, पेंटोज शुगर है, पेंटोज शुगर है, है ना। अब जब यहाँ पर हम बंध की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर कौन सा बंध है, हम्म यहाँ पर कौन सा बंध है, तो यहाँ पर बंध क्या है आपका, एन ग्लाइकोसिडिक बंध, ठीक है, यहाँ पर सिर्फ एक ही बॉन्ड मौजूद है, वो है ये। इतनी बात सब बच्चों को क्लियर हो गई है ना? उम्मीद करती हूँ कि भाई हो गई होगी, क्योंकि कोई भी यहाँ पर दिक्कत वाली बात है ही नहीं, है ना। चलो आगे बढ़ जाते हैं। अब बात करते हैं भाई आपका क्या, आरएनए की चार न्यूक्लियोसाइड की संरचना। ठीक है, न्यूक्लियोटाइड और न्यूक्लियोसाइड दो चीजें पड़ी हैं, दोनों में क्या है, चार चार चीजें आएंगी, दोनों में क्या है, चार चार चीजें आएंगी। लेकिन उससे पहले क्या है, आपको एक और चीज समझनी पड़ेगी भाई। क्या समझना पड़ेगा, यहां पर आपको एक स्लाइड ऐड करनी पड़ेगी, है ना। स्लाइड ऐड कर ली है और न्यूक्लियोटाइड और न्यूक्लियोसाइड की एक संरचना देख लेते हैं। आपका ये क्या हो गया, न्यूक्लियोसाइड, ठीक, और इधर क्या हो गया, न्यूक्लियोटाइड, दो चीजें हो गई। अगर मैं स्ट्रक्चर बोलूं तो देखो कुछ इस तरीके से इसका स्ट्रक्चर बनता है, ऐसे करके। ये क्या है आपका, नाइट्रोजन, क्षार बोल दो या बेस बोल दो, ठीक है। और, और क्या होता है कि यहां से ये बॉन्ड निकला होता है इस तरीके से। ये क्या है आपका, पेंटोज, ये क्या है आपका, पेंटोज, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया, न्यूक्लियोसाइड हो गया। वही अगर मैं न्यूक्लियोटाइड की बात करती हूँ तो आपका ये इस तरीके से एक स्ट्रक्चर आ जाएगा, ठीक है। यहाँ से ये पेंटोज शुगर ऐसे आ जाएगा, है ना, और यहाँ से एक ये गोल गोल क्या है आपका, फॉस्फेट ग्रुप। क्या है ये, नाइट्रोजन बेस पेंटोज, ठीक है, और ये क्या है, फॉस्फेट ग्रुप, ठीक है। तो इस तरीके से क्या है, इसके संरचना ऐसे आ जाती है, है ना। चलो अब आगे बढ़ जाते हैं, आरएनए के चार न्यूक्लियोसाइड की बात करते हैं हम। ओके चलो, हम्म, चार न्यूक्लियोसाइड की बात कर रहे हैं हम लोग, तो कैसे कैसे कैसे, हाँ ऐसे बात करते हैं। ये लो, ये क्या है, हमने क्या बोला, न्यूक्लियोसाइड है ये। नहीं, इसके लिए भी ना ब्लैंक पेज ले लेते हैं, वो आसानी रहेगी समझने में आप सबको, है ना। ठीक है, यहां पर हम क्योंकि नेमिंग करना सीखेंगे। न्यूक्लियोसाइड की बात चल रही है, न्यूक्लियोसाइड, ठीक है, और दूसरा क्या चल रहा है हमारे पास, <coughs> न्यूक्लियोटाइड, ठीक है, दो चीजें चल रही हैं। फिर अगर मैं बोलूं कोई भाई न्यूक्लियोसाइड में हमारे पास क्या होता है, शुगर प्लस नाइट्रोजन बेस होता है यहाँ पर, है ना, शुगर प्लस नाइट्रोजन बेस, है ना, ये होता है। वही अगर बात मैं यहाँ करती हूँ तो यहाँ क्या है हमारे पास, शुगर है हमारे पास, नाइट्रोजन बेस है हमारे पास, प्लस फॉस्फेट ग्रुप है हमारे पास, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीजें क्या है यहाँ पर ऐड है, ठीक है। अब यहाँ पर न्यूक्लियोसाइड में क्या होता है, यहाँ न्यूक्लियोसाइड में क्या है, आरएनए और डीएनए दोनों है। ये रहा आपका आरएनए और ये रहा आपका डीएनए। सेम यहाँ पे भी है, ये रहा आरएनए, ये रहा डीएनए, है ना, दोनों चीजें। फिर आरएनए में भी क्या होता है आपका, चार न्यूक्लियोसाइड होता है, ठीक है, और यहाँ क्या है, चार न्यूक्लियोसाइड है। यहाँ क्या है, चार न्यूक्लियोटाइड है, यहाँ क्या है, चार न्यूक्लियोटाइड है, है ना, इस तरीके से, ठीक है। अब यहाँ पर अगर मैं आरएनए की बात करती हूँ तो आरएनए में यहाँ पर क्या है, हाँ आरएनए में यहाँ पर क्या है आपका, दो क्या है आपके प्यू, प्यूरीन, ठीक, और दो क्या है आपके प्राइमिडीन, ठीक है, ये है इस तरीके से। प्यूरीन आपका क्या है, एजी, पायरिमिडीन क्या है, सी टी यू, ठीक है, है ना। अब ये जो न्यूक्लियोटाइड जो है चार चार आरएनए और डीएनए के, ये क्या है, नाइट्रोजन बेस है। ये क्या है, नाइट्रोजन बेस है, जो आपके क्या है, ये नाइट्रोजन बेस क्या है आपके, A G C T U, A G C T U, ठीक। वहीं अगर मैं न्यूक्लियोटाइड की बात करती हूँ तो यहाँ पे भी सेम यही फंडा चलेगा, है ना, क्या कि भाई प्यूरीन है, ठीक है, और क्या है, प्राइमिडीन, है ना, ये क्या है, ए जी, और ये क्या है, सी टी यू, ठीक है। क्लियर इतनी बात है ना, बिल्कुल क्लियर हो गई है, चलो बढ़िया है। अब यहाँ पर हम क्या है कि आरएनए की संरचना के बारे में बात करते हैं कि भाई नाम कैसे लिखा जाता है। हम्म चलो, तो सबसे पहले अगर मैं किसकी बात करती हूँ, प्यूरीन की बात करती हूँ, तो प्यूरीन में पीछे क्या लगाते हैं हम, प्यूरीन में पीछे आप क्या लगाओगे, सिल लगाओगे, ठीक है, जैसे कि अगर मैं आरएनए बोलूं तो आरएनए में क्या है, न्यूक्लियोसाइड। ठीक है, ये न्यूक्लियोसाइड क्या है हमारे पास, एडेनिन। ठीक है, और दूसरा क्या है हमारे पास, ग्वानिन। तो एडेनिन में अगर मैं सिन लगा दूंगी तो क्या हो जाएगा हमारे पास, एडेनोसिन। ठीक है, और अगर ग्वानिन में लगाऊंगी तो ग्वानिसिन। ठीक है, तो इनमें क्या लग गया, सिन लग गया है। बिल्कुल उसी तरीके से अगर मैं पायरिमिडीन की बात करती हूँ, अगर मैं प्राइमिडीन की बात करती हूँ, ठीक है ना, ये प्राइमिडीन है, इसकी बात करती हूँ तो यहां पर क्या है, डाइन लग जाता है, लग जाता है, है ना। जैसे कि क्या हो गया आपका, साइटोडाइन। ठीक है, दूसरा क्या हो गया, थाइमिडाइन, है ना। साइटोसिन का साइटोडाइन और थाइमिड, थाइमिन का थाइमिडाइन। ठीक है, क्लियर इतनी बात। चलो फिर भाई इसका नाम लिखना शुरू करते हैं। हमको पता है कि भाई क्या है, हाँ, अगर हम किसकी बात कर, न्यूक्लियोटाइड की बात कर रहे हैं, ये तो न्यूक्लियोसाइड ही चल रहा है ना अभी, हाँ न्यूक्लियोसाइड चल रहा है। अब इसके बाहर फिर से एक ब्लैंक पेज लगा लेते हैं, है ना, फिर से यहाँ पर हम एक ब्लैंक पेज ऐड कर लेते हैं। तो अगर मैं किसकी बात कर, न्यूक्लियोटाइड की बात कर रही हूँ, ये तो किसकी थी, न्यूक्लियोसाइड की बात थी। अब हम किसकी बात कर रहे हैं, न्यूक्लियोटाइड की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे क्या बोला हमने, यहाँ पे भी दो है, एक क्या है आपका, एक आपका हो गया प्यूरीन, ठीक, और दूसरा क्या हो गया, क्या हो गया दूसरा, हम्म, पायरिमिडीन। ठीक है ना। तो प्यूरीन में क्या है, निलिक एसिड लग जाता है, यहां पर निलिक एसिड लग जाता है, और वही यहां पर क्या लग जाएगा, डिलिक। ठीक है ना, हम्म, क्लियर। <coughs> हम्म, चलो फिर अब इसका नाम लिखना सीखते हैं, है ना, क्या है इसका नाम लिखना सीखते हैं। तो हम जब आरएनए की बात कर रहे हैं, है ना, तो आरएनए के चार न्यूक्लियोटाइड की बात कर रहे हैं। तो भाई आरएनए में क्या है हमारे पास, हमने बोला ये क्या है, राइबोज शुगर। हमने क्या कहा कि ये राइबोज शुगर है, प्लस हमने क्या बोला, न्यूक्लियोसाइड की बात चल रही है तो न्यूक्लियोसाइड में क्या है, नाइट्रोजन बेस है, क्या है? नाइट्रोजन बेस है, ठीक है। अब नाइट्रोजन बेस कौन से हो सकते हैं यहाँ पर? यहाँ आपके क्या हो सकते हैं? ए जी सी यू, ये आपके नाइट्रोजन बेस हैं, ठीक है। वही अगर राइबोज शुगर की बात करती हूँ तो इसका स्ट्रक्चर कैसा है? ऐसा है ना। यहाँ पर क्या है? यहाँ पर आपका क्या मौजूद है? हम्म, ये आपका एडेनिन हो गया क्योंकि ये नाइट्रोजन बेस है, है ना, नाइट्रोजन बेस। चलो फिर फटाफट से इसकी संरचना बनाते हैं, देरी किस बात की है। um, वन टू थ्री और फोर, ठीक है, चार इस तरीके से। तो हमारे पास सारे तो राइबोज शुगर है, सारे क्या है? राइबोज शुगर है ना, राइबोज शुगर सारे के सारे हैं। इस राइबोज शुगर के साथ आप क्या ऐड करोगे यहाँ पर? हाँ, इसमें हम क्या ऐड कर देंगे बताओ जल्दी, क्या ऐड करेंगे इसमें हम? अरे भाई ऑब्वियस सी बात है, यहाँ पर हमने क्या बोला? एडेनिन, ठीक है। दूसरा क्या है? गुआनिन। तीसरा क्या है? साइटोसिन। और चौथा क्या है? यूरेसिल, ठीक है। तो ये चारों यहाँ पर क्या हो जाएंगे? इस तरीके से अलग अलग करके ऐड हो जाएंगे। हम्म, ओके। अब इसको जब हम ऐड करेंगे तो हम क्या करेंगे, है ना, इसका नामकरण करेंगे। जब इसको ऐड करेंगे तो क्या करेंगे, यहाँ पर हम, हम बात करेंगे भाई किसकी, यहाँ क्या लग जाएगा? एडेनोसिन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर क्या जुड़ जाएगा? एडेनोसिन हो जाएगा, है ना, प्यूरीन में। और यहाँ क्या हो जाएगा? ग्वानोसिन, ठीक है। यहाँ क्या हो गया? साइटोडाइन, ठीक है। यहाँ क्या हो जाएगा? यूरिडाइन। क्यों? क्योंकि ये क्या है आपका? ये है आपका प्राइमिडीन, और ये दोनों क्या है? प्यूरीन, इस तरीके से, ठीक है। तो ये क्या हो गया है आपका? नामकरण हो गया है। किसका हो गया है? हाँ, आरएनए की चार न्यूक्लियोटाइड का, ठीक है, ठीक है। चलो इसको एक बार फटाफट फिर से समझ लेते हैं, है ना। क्या समझते हैं कि भाई हमने बोला आरएनए में क्या है? राइबोज शुगर है। बिल्कुल भी टफ नहीं है, बहुत इजी है, बहुत जल्दी से समझ में आ जाएगा, ठीक है, कि राइबोज शुगर है। और यहाँ पर क्या है भाई, न्यूक्लियोसाइड में नाइट्रोजन बेस, जिसको हम नाइट्रोजन क्षार भी बोलते हैं, ठीक है। कौन कौन से है? एडेनिन, ग्यूनिन, साइटोसिन और यूरेसिल, ये है यहाँ पर, है ना। अब भाई हमने क्या बोला कि यहाँ पर नाइट्रोजन बेस की जगह हमने क्या रखा? एडेनिन रखा। क्या रखा हमने? एडेनिन। अब भाई हमने बात करी कि राइबोज शुगर, क्योंकि हम किसकी बात कर रहे हैं? हम आरएनए के जो है न्यूक्लियोसाइड की बात कर रहे हैं। तो यहाँ सब में क्या होगा? न्यूक्लियोसाइड है ये सब, राइबोज शुगर। अब हमने क्या ऐड कर दिया? एडेनिन, ग्वानिन, साइटोसिन और यूरेसिल, ये सब हमने ऐड किया है, एक के साथ एक के साथ एक के साथ एक के साथ फ्री, फ्री फ्री फ्री, ठीक है ना। तो यहाँ पर हमने क्या बोला, जब प्यूरिन होगा तो वहां पे क्या लग जाएगा, सिन लग जाएगा। <coughs> क्या लग जाएगा, सिन लग जाएगा, ये देखो, है ना। और जब हमने बोला पायरिमिडीन होगा तो वहां पे डाइन लग जाएगा। तो भाई एडेनिन का क्या हो गया, एड, एडेनोसिन, ग्वानिन का गुआनोसिन, साइटोसिन का साइटोडाइन, ठीक है, और यूरेसिल का यूरिडाइन, ठीक है। चलो भाई वेरी गुड, समझ में आ गया है। अब हम डीएनए की बात करते हैं, है ना। तो डीएनए में हमने क्या बात करी, डीएनए में इसके न्यूक्लियोसाइड में हमारे पास क्या होता है, शुगर, जिसको हम क्या बोलते हैं, शर्करा बोलते हैं, है ना, प्लस नाइट्रोजन बेस होता है, जिसको हमने क्या बोला, नाइट्रोजन क्षार बोला। फिर अगर मैं इसकी स्ट्रक्चर की बात करती हूँ, है ना, मैं इसके स्ट्रक्चर की बात करती हूँ तो इसका स्ट्रक्चर हमको कैसा मिलेगा, ये रहा आपका पेंटोज शुगर, है ना। यहाँ पे क्या है आपका नाइट्रोजन बेस है, ये नाइट्रोजन बेस क्या है, एडेनिन, गुआनिन, साइटोसिन और थाइमिन, ठीक है। और हमने क्या बोला, ये क्या है, डी ऑक्सी राइबोज शुगर है, ठीक है ना। तो अगर इसका आप बनाओगे तो नामकरण कैसे करोगे, बहुत मजेदार है, प्यार से सीखेंगे, है ना। हर एक में क्या बोला हमने, हर एक में डी ऑक्सी राइबोज शुगर लिखेंगे हम सब में, ठीक है, D oxy ribose sugar, D oxy ribose sugar, ठीक, डी ऑक्सी राइबोज शुगर, है ना। अब इसमें क्या ऐड करोगे आप, जब यहां पर ऐड करने की बात आएगी तो क्या ऐड करोगे, ऑब्वियसली बात है क्या ऐड करोगे, एडेनिन, गुआनिन, साइटोसिन, है ना, यही ऐड करोगे। क्या ऐड करोगे भाई, एडेनिन, ठीक है, और क्या ऐड करोगे आप यहाँ पर, गुआनिन, फिर क्या ऐड करोगे आप यहाँ पे, साइटोसिन, और क्या करोगे, यूरेसिल, ठीक है। तो ये ऐड करोगे। इसके बाद हमने क्या बोला, यहां पर क्या है, फॉस्फेट ग्रुप मौजूद होता है, यहां पर फॉस्फेट ग्रुप मौजूद है। तो फॉस्फेट ग्रुप में आप यहां पर क्या ऐड करोगे, हैं, phosphoric acid plus phosphoric acid, phosphoric acid, फॉस्फोरिक एसिड, ठीक है, ऐड कर देंगे हम, है ना, इसको हम यहाँ पर ऐड कर देंगे, ठीक। चलो ऐड कर देंगे तो हमको यहाँ पर क्या मिलेगा बताओ। पहले वाले में क्या मिलेगा हमको, डीऑक्सी एडिनोसिन, है ना, क्या मिल गया यहाँ पे हमको सिन ऐड करना है, तो हमको क्या मिल गया यहाँ पे, डी ऑक्सी क्या नहीं, डी ऑक्सी निलिक, हाँ ठीक है, क्या मिलेगा हमको यहाँ पर, यहाँ पर आपको मिलेगा, गलती हो गई भाई, एडेनिलिक एसिड मिलेगा, ठीक है। फिर अगर ग्वानिन की बात करते हैं तो ग्वानिन में आपको क्या मिलेगा यहाँ पर, ग्वानोलिक एसिड, ठीक है, साइटोडिलिक एसिड और लास्ट में यूरिडिलिक एसिड, ठीक है। क्यों? क्योंकि भाई हमने बोला था हम क्या लगाएंगे, निलिक लगाएंगे। किसमें? जब हम बात करेंगे किसकी, किसकी, प्योरीन की बात करेंगे तो हम यहाँ पर निलिक लगाएंगे। और जब बात हम किसकी करेंगे, पायरिमिडीन की, ठीक है, पायरिमिडीन की बात करेंगे, है ना, तो डिलिक लगाएंगे हम। तो हमने यहाँ पे क्या लगाया, डिलिक, और यहाँ पे निलिक, ठीक है। इतनी बात सब बच्चों को क्लियर है? अरे यार नहीं भाई नहीं, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है, इतनी मेहनत बेकार हो गई हमारी, है, इतनी मेहनत हमारी बेकार हो गई भाई, इतनी मेहनत हमारी बेकार हो गई है, क्योंकि आरएनए का न्यूक्लियोटाइड लिख दिया है हमने यहाँ पर, ये हमने आरएनए का न्यूक्लियोटाइड लिख दिया है। यहाँ तो डीएनए की बात चल रही है, तो डीएनए का हमारा क्या बना, डी ऑक्सी एडेनोसिन, ठीक है, यहां बना आपका डी ऑक्सी गुआनोसिन, यहां क्या बना आपका डी ऑक्सी साइटिडाइन, और यहां क्या बना आपका डी ऑक्सी थाइमिडाइन, है ना, क्योंकि यहाँ पे क्या है, थाइमीन है हमारे पास। वाओ, हमने गलत लिखा, क्या है, थाइमीन, ठीक है। तो यहां पर डीएनए में आपको ये वाली संरचना मिलेगी। क्यों भाई? क्योंकि ये दोनों क्या है, ये है आपके प्यूरीन और ये दोनों क्या है आपके प्राइमिडीन, ठीक है। चलो क्लियर इतनी बात है ना, मुझे लगता नहीं है कि अब कोई दिक्कत होनी चाहिए किसी को यहाँ पर, बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। चलो उफ, आगे बढ़ जाते हैं।
ठीक, चलो अब बात करते हैं आरएनए की चार न्यूक्लियोटाइड के बारे में हम बात करते हैं। अभी हमने किसके बारे में बात करी थी? अभी तक हमने न्यूक्लियो किसके बारे में बात करी, साइड की बात करी थी, है ना, न्यूक्लियोसाइड की। अब हम न्यूक्लियोटाइड के बारे में बात करेंगे। तो हमको पता है यहाँ पर न्यूक्लियोटाइड में क्या है, शुगर प्लस नाइट्रोजन बेस है प्लस फॉस्फेट ग्रुप है, ठीक है। फिर वही जब इसके स्ट्रक्चर की हम बात करते हैं तो पेंटोज शुगर में हमारे पास यहाँ पर नाइट्रोजन बेस आता है, यहाँ पर आपके पास फॉस्फेट ग्रुप आता है, ठीक है, इस तरीके से आता है। अब इसका अगर हम लिखें कि कैसे बनाएंगे, वन टू थ्री और फोर, हम्म, ये आ जाएगी संरचना, ठीक है। <coughs> तो हमने मालूम है कि भाई आरएनए में क्या होता है, सारे के सारे राइबोज शुगर होते हैं, हम्म, तो आपका राइबोज शुगर आ गया है, राइबोज शुगर है ना, राइबोज शुगर आ गया है। इस राइबोज शुगर के साथ आप क्या ऐड करोगे, वही अपना एडेनिन ग्वानिन, यही तो ऐड करोगे, हैं? क्या ऐड करोगे, एडेनिन प्लस ग्वानिन प्लस यहां क्या करोगे, साइटोसिन प्लस यहां पर यूरेसिल आ जाएगा थायमिन की जगह। यहां पर क्या आ गया, थायमिन की जगह यूरेसिल आ गया है, ठीक। अब हमने क्या बोला, यहाँ पर फॉस्फेट ग्रुप मौजूद है। क्या बात करी हमने, फॉस्फेट ग्रुप, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ क्या आ गया है, phosphoric acid, phosphoric acid, phosphoric acid, phosphoric acid, ठीक है। चलो अब हमने बात करी थी जब हम किसकी बात कर रहे हैं, प्यूरीन की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो प्यूरीन में हमने बोला क्या लग जाएगा, प्यूरीन में हमने क्या बोला था, क्या लगेगा, निलिक लगेगा, ठीक है। और जब पायरिमिडीन की बात होगी तो यहां पर क्या लगेगा, डिलिक लगेगा, है ना, ठीक है। यहां पर चलो बनाते हैं, क्या बन गया हमारे पास, एडेनिलिक एसिड, ठीक है। यहां क्या बन गया, गुआनिलिक एसिड, साइटिडिलिक एसिड और यूरिडिलिक एसिड, ठीक है। क्यों भाई, ऊपर वाले दोनों क्या है, हैं ऊपर वाले ये दोनों क्या हैं, ये है आपके पायरामिडीन और ये दोनों क्या है, नहीं ये है प्यूरिन और ये क्या है, पायरामिडीन, ठीक है। इतनी बात क्लियर है ना। चलो अब किसकी बात करते हैं, डीएनए की बात करते हैं। ये क्लियर हो गया है ना, देखो कि भाई हमारे पास शुगर है, नाइट्रोजन बेस है और फॉस्फेट ग्रुप है यहाँ पर। इस चक्कर में भाई यहाँ पर क्या है, हमने इनके साथ राइबोज शुगर के साथ एडेनिन को ऐड किया और फॉस्फोरिक एसिड ऐड कर दिया है। और हमको पता है कि प्यूरिन के साथ हमको क्या है, निलिक लगाना है, निलिक ऐड करना है, जो हमने देख लिया था अभी स्टार्टिंग में। हम्म, अब बात करते हैं भाई डीएनए की चार न्यूक्लियोसाइड संरचना के बारे में। चलो तो यहाँ पे जब हम बात करेंगे तो इसकी न्यूक्लियोटाइड संरचना में क्या है कि यहाँ पर क्या है, डी ऑक्सी राइबोज शुगर है, ठीक है, प्लस नाइट्रोजन बेस है, प्लस फॉस्फेट ग्रुप है, प्लस फॉस्फेट ग्रुप है, ठीक है। वही अगर मैं इसका स्ट्रक्चर बनाऊं तो इसके स्ट्रक्चर में कुछ इस तरीके से होता है, डीऑक्सी यहाँ हो गया, नाइट्रोजन बेस यहाँ हो गया है और ये आपका क्या हो गया, फॉस्फेट ग्रुप हो गया है। इस तरीके से संरचना इसकी जुड़ी हुई होती है। फिर वन टू थ्री फोर, ठीक, इस तरीके से बनाएंगे। तो पहला हमारा क्या है, डीऑक्सी, डीऑक्सी राइबोज शुगर, ठीक है, deoxy ribose sugar, deoxy ribose sugar, deoxy ribose sugar, ठीक है। इसके साथ हम क्या ऐड करेंगे, हम्म, ऑब्वियस सी बात है, वही एडेनिन, गुआनिन, साइटोसिन, यही ऐड करेंगे हम, ठीक है। क्या ऐड किया हमने सबसे पहले, एडेनिन, ठीक है। फिर क्या ऐड किया यहां पर हमने, गुआनिन, ठीक है। फिर क्या ऐड किया हमने, साइटोसिन। फिर क्या ऐड किया भाई हमने, हाँ, थायमिन, ठीक है। लेकिन हमने बोला यहां पर नाइट्रोजन बेस के साथ क्या है, फॉस्फेट ग्रुप भी ऐड है, है ना। तो यहां पर आप क्या लिखोगे, फॉस्फोरिक एसिड, ठीक है, फॉस्फोरिक एसिड।
Phosphoric acid, phosphoric acid, ठीक है। चलो अगर इसको ऐड करते हैं हम तो हमें ऐड करके क्या मिलेगा बताइए? ऐड करके आपको क्या मिलेगा? लड्डू तो मिलेगा नहीं, है ना? हाँ, लेकिन समझ में जरूर आ जाएगा कि भाई यहाँ हो क्या रहा है सिस्टम, है ना, वरना सबका सिस्टम क्या हो जाएगा, हैंग हो जाएगा। तो हमारे को यहाँ पे क्या मिल गया है, डीऑक्सी एडेनिलिक एसिड, ठीक है। यहाँ क्या मिल गया, डीऑक्सी एडेनिलिक एसिड। यहाँ क्या मिल गया हमको, डी ऑक्सी गुआनोनिलिक एसिड। यहाँ क्या मिल गया, डी ऑक्सी साइटिडिलिक एसिड। और लास्ट में क्या मिल गया आपको, डी ऑक्सी थाइमिडिलिक एसिड, ठीक। और इसी के साथ हमने अपने सारे के सारे डीएनए और आरएनए के चारों न्यूक्लियोटाइड और न्यूक्लियोसाइड की संरचना को पूरा कर लिया है, है ना? है ना कितना सिंपल, है ना कितना सिंपल, कहीं से कहीं तक कंफ्यूजन नहीं है। इसको आप एक बार ही करोगे ना, अपनी मर्जी से आसानी से सीखोगे तो बिल्कुल आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा, ठीक है। कहो तो मैं एक बार और समझा देती हूँ। हम्म, क्यों कि भाई यहाँ पे राइबोज शुगर है, हमें मालूम है कि आरएनए में राइबोज शुगर होती है, तो भाई एडेनिन, ग्वानिन, साइटोसिन और यूरेसिल जोड़ेंगे हम। यहाँ पर फॉस्फोरिक एसिड है तो वो जोड़ देंगे, तो और हमको पता है कि प्योरीन में हम निलिक ऐड करते हैं, ठीक है, निलिक ऐड करते हैं, और क्या है पायरिमिडीन में डिलिक ऐड करते हैं, तो यहाँ पर निलिक और डिलिक ऐड हो जाएगा। बिल्कुल उसी तरीके से यहाँ पर हमें पता है फॉस्फोरिक एसिड है और यहाँ पर प्योरीन है, ये, ये अपना क्या है, दूसरे कलर से करते हैं, ये आपका क्या रहा प्योरीन और ये क्या रहा आपका पायरिमिडीन। यहाँ पर आपने निलिक ऐड कर दिया है और यहाँ पे डिलिक ऐड कर दिया है, बस इतना सा अंतर है, है ना। चलो फिर आज के लिए इतना ही करते हैं, मिलते हैं अपने अगली क्लास में, कुछ और सीखेंगे नया। तब तक के लिए इसको रिवाइज करते रहिए, अच्छे से पढ़िए, ठीक है। चलो बाय बाय।